Welcome to Intellectus chemistry. मैं puneet dubey आप सभी का स्वागत करता हूं। तो प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोगों ने आइसोमेरिज्म को फिनिश किया। सो, आज हम लोग देखेंगे general organic chemistry शुरू करने जा रहे हैं। तो general organic chemistry में goc पार्ट 1 हम लोग पढ़ेंगे। इसमें बेसिक goc पढ़ेंगे जो कि general organic chemistry में बहुत ज़रूरी है। जनरली हर reactions में, हर जगह जब भी हम कोई चीज़ organic chemistry में पढ़ते हैं तो वहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ से ही रिलेट किया जाता है। आइए देखते हैं हमको क्या-क्या पढ़ना है इस लेक्चर में। तो इस लेक्चर में हमको पढ़ना है टाइप्स ऑफ reactions, कितने टाइप्स के reactions होते हैं, जिनमें से substitution reaction, addition reaction, elimination reaction, rearrangement reaction, molecular reaction. Okay, then after we will see the types of cleavage, bond cleavage, homolytic cleavage and heterolytic cleavage. And then after we will see the nature of reagent such as the nucleophile and electrophile. इन सब के बारे में हम लोग आज का इस लेक्चर देखेंगे। Okay, let's start. What is the general organic chemistry? General organic chemistry में हमको सबसे पहले देखना है types of reaction. So first one is the substitution reaction, then after the addition reaction, after that elimination reaction, rearrangement reaction और molecular reaction क्या होते हैं, इन सब के बारे में देखेंगे। जनरली अभी ओवरव्यू देखेंगे, मेन इसका इलाबोरेशन हम एक एक उठाएंगे और इसके बाद हम वही शुरू करेंगे। तो देखते हैं substitution reactions क्या होते हैं। Reactions in which one atom or a group of a substrate is replaced by other atom or group are called the substitution reaction. जब किसी ग्रुप या ग्रुप या एटम को किसी एक सबस्ट्रेट से कोई दूसरा एटम या ग्रुप रिप्लेस करता है तो उसको बोलते हैं substitution reaction. वो उसकी जगह ले लेना। सब्सटीट्यूशन का जो वर्ड मीनिंग होता है, सब्सटीट्यूशन का मतलब होता है कि उसका प्लेस ले लेना, उसकी जगह को ले लेना। Okay, in this reaction the incoming group attach to the place of the outgoing group. ये पॉइंट नोट करने वाली बात है कि इनकमिंग ग्रुप जो नया हमारा जिसको रिप्लेस करने वाला है, वो जो ग्रुप अपना जगह छोड़ के गया हुआ है उसी की जगह पे ही ये जुड़ेगा। That means incoming group attach to the place of the outgoing group. जो जाने वाला ग्रुप है उसी की जगह पे ही वहाँ पे अटैच होगा। Substitution reaction are of three types. क्या क्या होते हैं? Nucleophilic substitution reaction, electrophilic substitution reaction and free radical substitution reaction. तो बारी बारी देखेंगे हम क्या होता है। न्यूक्लियोफिलिक substitution reaction पहला है हमारा। अटैकिंग स्पीसीज, इसमें क्या होता है? nucleophile. nucleophile क्या होता है वो भी हम आगे देखेंगे, पहले हम देख लेते हैं उसका attacking species in nucleophilic substitution reaction is the nucleophile. Okay, so in which nucleophile donate its electron pair to the carbon positive charge. जो भी पॉजिटिव कार्बन चार्ज है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कार्बन सेंटर है, वहाँ पे nucleophile अपने इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट करता है। And the leaving group depart with bonded electron pair, weaker the base and best is the leaving group. मतलब क्या हुआ, जो लिविंग ग्रुप होता है वो अपना बॉन्ड पेयर लेके निकलता है। इट मीन्स वीक, यहाँ पे पॉइंट नोट करने वाली बात है कि बेस अगर वीक है तो वो बेस्ट लिविंग ग्रुप होता है। हम किसी भी रिएक्शन में देखते हैं कि सबसे बढ़िया लिविंग ग्रुप अगर दो तीन हैं उसमें सब्स्टिट्यूएंट जो कि लिविंग ग्रुप की तरह बिहेव कर सकते हैं, तो उनमें भी हमको देखना होता है कौन सा बेस्ट लिविंग ग्रुप होगा। सो बेस्ट लिविंग ग्रुप वही होता है जिसका जो नेचर होगा वो वीक बेस का होता है, वीक बेस की तरह बिहेव करेगा after departing, then that group is best leaving group. Okay, so nucleophilic substitution reaction occur in the saturated hydrocarbons to which at least one leaving group is attached. Substitution reaction nucleophilic वही होता है जहाँ पे एक कम से कम एक लिविंग ग्रुप अटैच हो और वो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होना चाहिए। Okay, for example alkyl chloride, halo alkane बोल रहे हैं इसको, एल्काइल क्लोराइड हमने यहाँ पर ले लिया और एक्वस के ओ एच के साथ हमने रिएक्शन कराया, तो यहाँ पे क्लोरीन जो हमारा एक क्लोराइड के फॉर्म में ये एक लिविंग ग्रुप की तरफ बिहेव करेगा और ओ एच माइनस जो है ये हमारा एज अ nucleophile बिहेव करेगा। जब ये यहाँ पे आर के ऊपर अटैक करेगा तो ये क्लोरीन आउट हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पे potassium chloride as a bi substituent and main product is the alcohol, alkyl, alkyl alcohol बनता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बन जाता है, alcohol. Then after electrophilic substitution reaction, ये क्या होता है, in this reaction attacking species is electrophile. यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, अटैकिंग स्पीसीज होता है। So here leaving group depart without bonding pair of electron, मतलब क्या हुआ, ये अपना जो लिविंग ग्रुप है अपना बॉन्ड पेयर छोड़ के जाता है, मतलब कि सबस्ट्रेट के ऊपर हमारे माइनस चार्ज आएगा। ओके, ये प्लस के फॉर्म में ग्रुप निकल जाएगा। अब बात करते हैं इलेक्ट्रोफाइल का, ये कैसा होता है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है। जैसा कि आप इस फिगर में देख सकते हैं, इलेक्ट्रोफाइल हमारा क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। ओके, सो अब ये अटैक करेगा कहाँ पे, electrophilic substitution reaction is the characteristic of the aromatic compound. Aromatic compound का ये एक कैरेक्टरिस्टिक reactions होता है इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction का। In this reaction electrophile attack on the pi electron cloud in the aromatic ring. ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, ये कहाँ अटैक करेगा, ये अटैक करेगा इस पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड के ऊपर, ये अटैक करेगा और जो हमारा ग्रुप लगा हुआ है ये इसमें ऑर्थो मेटा पैरा किसी भी प्लेस पे लग सकता है। ओके, और H प्लस एंड हाइड्रोजन जिसकी जगह पे ये निकलता है, हाइड्रोजन एक वीक बेस की तरह काम करता है, बेस्ट लिविंग ग्रुप होगा और यहाँ पे ये हमारा क्या करेगा, अटैच हो जाएगा। Okay, so next is free radical substitution reaction. ये क्या होता है, this reaction occur in the homolytic cleavage. Free radical formation हमेशा homolytic cleavage होता है। ये मैंने जब रिएक्शन इंटरमीडिएट पढ़ा रहा था तो उस वीडियो में मैंने फ्री रेडिकल कैसे जनरेट होता है वहाँ पे मैंने इसको मेंटेन किया हुआ, वहाँ पे हमने इसको डिस्क्राइब किया हुआ है। तो होमोलाइटिक bond cleavage जब होता है तो वहाँ पे फ्री रेडिकल फॉर्मेशन होता है, takes place in the presence of free radical.
homolytic cleavage होगा या फिर ये प्रेजेंस ऑफ फ्री रेडिकल के फॉर्म में होगा। For example halogenation of alkane in presence of sunlight. Sunlight के प्रेजेंस में हैलोजिनेशन जब कराते हैं एल्केन का, तब वहाँ पे फ्री रेडिकल रिएक्शन कंटिन्यू करती है और ये चेन रिएक्शन होता है, एक के बाद एक, एक के बाद एक चलती रहती है। Okay, now the term is addition reaction. What is this? According to name इसमें एडिशन होता है, दो ग्रुप का, दो कंपाउंड्स का, दो रिएजेंट्स का आपस में एडिशन होता है। In this reaction two substrate combine to get single product. दो मॉलिक्यूल मिलके एक प्रोडक्ट बनाते हैं। It is the characteristic of the unsaturated compound. Unsaturation होगा तो मल्टीपल बॉन्ड्स होगा, बॉन्ड का मूवमेंट करा के वहाँ पे एडिशन हो सकता है, इसलिए वहाँ पे ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है किसका, अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स का। इसमें भी तीन तरह के होते हैं, कौन कौन सा? पहला होता है यहाँ पे electrophilic addition reaction, it is the characteristic of the alkene and alkynes. Okay, next is the nucleophilic addition reaction. ये कैरेक्टरिस्टिक होता है कार्बोनिल एंड नाइट्राइल्स का, क्योंकि यहाँ पे nucleophile ऐड होगा कार्बोनिल ग्रुप पे, जो हमारा ये सब्सटीट्यूएंट लगता है कार्बोनिल ग्रुप पे या फिर नाइट्राइल के ऊपर, ठीक है। तो ये जो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन है ये किसका कैरेक्टर है, कार्बोनिल ग्रुप या फिर नाइट्राइल ग्रुप का। फ्री रेडिकल एडिशन की बात करते हैं, occur under the homolytic condition. ये होमोलिटिक कंडीशन जब बनेगा, फ्री रेडिकल फॉर्मेशन होगा, देन आफ्टर ये it will also show the addition reaction. And next is the elimination reaction. What is it? Elimination reaction, it involves the loss of two atom or group from the same molecule, in general loss of two atom or group from the adjacent carbon. Elimination का मतलब होता है कोई भी दो एटम या ग्रुप सेम मॉलिक्यूल से डिपार्ट हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं, उनका लॉस हो जाता है। ओके, जनरली हम बोलते हैं, जनरली उसमें क्या होता है, in general loss of two atom और ग्रुप फ्रॉम एडजेसेंट कार्बन। एक कार्बन, दो कार्बन, एक ग्रुप यहाँ लगा हुआ है, एक ग्रुप यहाँ पे, तो यहाँ से ये दोनों ग्रुप एलिमिनेट होंगे और एक पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल हम नीचे दिखा हुआ है एक एग्जाम्पल रिएक्शन के फॉर्म में, this result the formation of the multiple bonds. तो दो ग्रुप या एटम एक ही मॉलिक्यूल में दो एडजेसेंट कार्बन से निकलेंगे तो वहाँ पे हमारा एक nucleophile के फॉर्म में निकलता है और एक electriphile के फॉर्म में। तो वहाँ पे एक अपना बॉन्ड पेयर लेके जाता है, एक बॉन्ड पेयर छोड़ के जाता है। जो बॉन्ड पेयर छोड़ के जाता है वो वहीं पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है उस, उस टाइम पे कार्बन की या किसी भी सेंट्रल एटम जहाँ से वो डिपार्ट हो रहा है उसकी वैलेंसी को मेंटेन करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लिया हुआ है एथाइल क्लोराइड को। ओके, एथाइल क्लोराइड को जब हम अल्कोहलिक के ओ एच के साथ करते हैं तो यहाँ पे तीन रिएक्शन फॉलो हो गई।
हो सकता है, जो जैसा ग्रुप होगा उसके अकॉर्डिंग। फॉर एग्जांपल डीहाइड्रोहैलोजिनेशन, हाइड्रोहैलोजिनेशन मतलब हाइड्रोजन के साथ यहाँ पे हैलोजन निकलेगा, या फिर डिहाइड्रेशन निकलेगा। अगर यहाँ पे हम इथेनॉल लिए होते तो वाटर निकलता। Dehydration means removal of water. Dehalogenation मतलब क्या होता है, दोनों हैलोजन ग्रुप निकलेंगे, दोनों जगह पे हैलोजन ग्रुप होगा तो डीहैलोजिनेशन होगा, और बीटा एलिमिनेशन होता है। ओके, बीटा एलिमिनेशन का मतलब क्या होता है कि एक अल्फा पोजीशन से और एक बीटा एलिमिनेशन होगा एक दूसरे जगह से, ग्रुप के बगल वाले पोजीशन से, ठीक है। जैसे कि यह अल्फा मेन कार्बन है, ये अल्फा होगा, ये बीटा होगा, बीटा एलिमिनेशन यहाँ से हो जाएगा। ओके, फॉर एग्जांपल हमने अल्कोहलिक के ओ एच में जब इथाइल क्लोराइड को ट्रीट करते हैं तो वहाँ पे हमको एल्कीन मिलता है। एल्कीन के फॉर्म में हम यहाँ पे इथीन होगा और हाइड्रोजन क्लोराइड निकल जाता है। तो निकला क्या क्या, यहाँ पे ये हाइड्रोजन और ये क्लोराइड, क्लोरीन मॉलिक्यूल। सो ये रिएक्शन कैसा है, डीहाइड्रोहैलोजिनेशन रिएक्शन है। क्या है ये, डीहाइड्रोहैलोजिनेशन रिएक्शन, जो कि हमने पहला कंडीशन यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, ये एलिमिनेशन रिएक्शन यहाँ पे फॉलो होती है। तो यहाँ पे हमको क्या बन जाता है, मल्टीपल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है, जैसा कि हमने ऊपर स्टेटमेंट दिया हुआ है। And next is the rearrangement reaction. ये क्या होता है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। The reaction in which an atom और a group in a molecule from one atom to adjacent atom, that is shifting of atom or group from one carbon to adjacent carbon, which are quite frequently is known as the rearrangement reaction. मतलब क्या हुआ, किसी भी ग्रुप या एटम का शिफ्टिंग एक कार्बन से दूसरे कार्बन, ये वहीं पे होगा, एडजेसेंट कार्बन पे होगा। कहाँ पे होगा, एडजेसेंट मतलब एक अपना है तो प्लस वन कार्बन एटम जो है, मतलब उसके आगे वाले कार्बन है उसके पीछे वाले कार्बन को जो एडजेसेंट में हो, just side by side next right next में उसके जो भी कार्बन एटम होगा वहाँ पे उसका मूवमेंट हो जाता है, शिफ्टिंग हो जाता है, और ये बहुत तेज होता है, फ्रिक्वेंट होता है, क्वाइट फ्रिक्वेंट। ओके, इस तरह का जो रिएक्शन होता है उसको बोलते हैं rearrangement reaction. For example one best example is the pinacol pinacolone rearrangement. बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्रेजुएशन लेवल पे तो ये पढ़ाया ही जाता है, पीजी लेवल पे पढ़ाया जाता है, और मेडिकल एग्जाम में भी ये पूछ लेता है। Okay, so this is the pinacol pinacolone reaction. अब ये देखना है कि यहाँ पे पिनेकॉल पिनेकोलोन दो कंपाउंड हैं, उनमें रीअरेंजमेंट होता है, कैसे होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये जो ग्रुप दिख रहा है ये पिनेकॉल है। पिनेकॉल मतलब एक एडजेसेंट कार्बन पे दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगे होंगे, ईच ऑन ईच कार्बन। तो यहाँ पे एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप इस कार्बन पे लगा हुआ है, एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप इस कार्बन पे लगा हुआ है, तो ये हमारा पिनेकॉल होता है। ओके, अब पिनेकॉल में डायोल है, अब उसमें जब हम dilute H two S O four में लेते हैं तो डिहाइड्रेशन होता है। क्या होता है, डिहाइड्रेशन होता है। तो जैसे ही ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप निकलता है, ठीक है, क्या होता है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप निकलेगा तो ये आर ग्रुप शिफ्ट हो जाएगा इस कार्बन पे, और फिर ये इस कार्बन पर शिफ्ट होते ही हाइड्रोजन यहाँ से निकल जाएगा और हमारा यहाँ पे पिनेकोलोन बन जाता है। तो ले देख के यहाँ पे डिहाइड्रेशन होता है। इसका water, removal of water from the reaction is known as the dehydration reaction. Next is the molecular reaction. ये क्या होता है? The reaction in which the covalent bond undergo in reorganization either intermolecular और इंट्रामोलिकुलर थ्रू साइक्लिक मैकेनिज्म और साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट। इसमें क्या होता है? ऐसा रिएक्शन जिसमें कोवेलेंट बॉन्ड अपने रीऑर्गेनाइजेशन में जाता है, या तो इंटरमोलिकुलर या तो इंट्रामोलिकुलर। किस मैकेनिज्म के थ्रू? या साइक्लिक मैकेनिज्म और you can say that cyclic transition state formation करने के साथ साथ ये बॉन्ड का रीऑर्गेनाइजेशन करता है विदाउट गिविंग एनी इंटरमीडिएट। यहाँ पे इंटरमीडिएट नहीं बनेगा, यहाँ पे क्या बनता है? ट्रांजिशन स्टेट बनता है, और वो भी कैसा? Cyclic transition state. Okay, therefore this reaction is unaffected by the presence और एब्सेंस ऑफ कैटलिस्ट। यहाँ पे कैटलिस्ट के प्रेजेंस और एब्सेंस से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन भी नहीं होता है, इसलिए कैटलिस्ट का कोई अफेक्ट नहीं पड़ता है। केवल बॉन्ड का रीअरेंजमेंट होना है, वो इंट्रामोलिकुलर या इंट्रा इंटरमोलिकुलर दोनों तरीके से हो सकता है। This reaction is affected only by the heat and light. तो एक तरह से ये हमारा फोटो रिएक्शन होता था, फोटो रिएक्शन या फिर थर्मल रिएक्शन। हीट और लाइट से ही ये केवल अफेक्टेड होते हैं, इनकी प्रेजेंस में ही यहाँ पे बॉन्ड का रीऑर्गेनाइजेशन होता है। Next point is this reaction is characterized by the highly stereo specific, बहुत हाई स्टीरियो स्पेसिफिक ये रिएक्शन होते हैं। फॉर एग्जांपल के तौर पे पायरोलिसिस ऑफ ईस्टर, पायरोलिसिस होता है यहाँ पे ईस्टर का, ये भी हम रिएक्शन आगे जब मैकेनिज्म शुरू करेंगे तो वहाँ पे देखेंगे पायरोलिसिस ईस्टर में क्या होता है। ओके, सो यहाँ पे गाइज हम लोगों ने देख लिया कि reactions कितनी तरह की होती हैं, कौन-कौन सी reactions होती हैं, क्या-क्या उसके पार्ट हैं, कौन किस तरह से वो reactions आगे प्रोसीड करती है। अब देखते हैं types of cleavage. Cleavage means bond cleavage, I mean bond cleavage. Bond का क्लीवेज कैसे होता है, किस कंडीशन में कौन सा bond cleavage फॉलो करेगा। तो bond cleavage दो तरह का होता है, कौन-कौन सा? Homolytic cleavage and heterolytic cleavage. दो तरह का bond cleavage है। पहला हम देखेंगे homolytic cleavage. This is the equal division of the bonded electron occur between the two atom and this result the formation of the free radical having odd electron, odd free electron. Okay, so यहाँ पे क्या हुआ, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, यहाँ पे इस तरह से एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, मिलके ये क्या बनाते हैं, एक बॉन्ड।
ठीक है, बॉन्ड बना लिया। अब इसमें से इक्वल डिवीजन, मतलब कि हमने किसी भी बॉन्ड को ब्रेक करना है तो एक ग्रुप इधर लगा हुआ है, एक ग्रुप इधर लगा हुआ है, तो एक इलेक्ट्रॉन इधर दे दिया हमने, एक इलेक्ट्रॉन उठा के इधर दे दिया, तो ये क्या हुआ, एक तरह से इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, कोई अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। इसी तरह के जो क्लीवेज होता है जिनमें equal division of bonded electron between two atoms जो उस बॉन्ड के आइदर साइड लगे हुए हैं, वहाँ पे इक्वल डिवीजन हो जाता है, एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों के मिल जाते हैं। तो इस तरह से जो bond cleavage होता है उसमें रिजल्ट क्या होता है, फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल बनता है। फॉर एग्जांपल एक रिएक्शन मैंने यहाँ पर नीचे दिया हुआ है, A B bonded through a bond, two electron in between them, so one electron going to B and one electron is going to A, so here A radical and here it is B radical. Okay, so free radical formation हो गया यहाँ पर, रिएक्शन इंटरमीडिएट बनता है यहाँ पे। अब फ्री रेडिकल का जो बन गया तो यहाँ पे जो बना उसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, these are paramagnetic. Free electron में इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो ये पैरामैग्नेटिक बिहेवियर शो करता है। फ्री रेडिकल में भी प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी, इसके बारे में डिटेल में हम लोग वहाँ पे जब हम रिएक्शन इंटरमीडिएट पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने फ्री रेडिकल के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है। Conditions for the homolytic cleavage, क्या क्या कंडीशंस होते हैं homolytic cleavage के। पहला condition, homolytic cleavage occurs in presence of the heat more than और equal to 500 degree centigrade, UV light के प्रेजेंस में और सनलाइट, इलेक्ट्रिसिटी और in the presence of free radical peroxide catalyst. इतनी चीज़ें हैं जो फ्री रेडिकल फॉर्मेशन के लिए हेल्पफुल होती हैं। क्या क्या है, हीट है, वेरी हाई हीट चाहिए हमको 500 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा, यूवी लाइट या सनलाइट, देन आफ्टर इलेक्ट्रिसिटी और in the presence of the free radical peroxide like A, A, A B N B, A N B N, ठीक है। तो ये जो बिस नाइट्रो जो हम लोग वहाँ पे पढ़े हैं फ्री रेडिकल फॉर्मेशन कैसे होता है, तो वहाँ पे वो हमने परऑक्साइड को लेके वहाँ पे हम लोगों ने फ्री रेडिकल फॉर्मेशन दिखाया हुआ है। मैं लिंक शेयर कर दूंगा नीचे, आप लोग ज़रूर जाएं वहाँ पे देखें। तो ये परऑक्साइड है हमारा, यहाँ पे हमारा फ्री रेडिकल फॉर्मेशन कराता है ये। Okay, and next is the homolytic cleavage occur in the chain reaction and it is very fast. पहले ही बताया मैंने कि जब भी कोई चेन रिएक्शन होता है, फ्री रेडिकल रिएक्शन होता है, वो चेन के फॉर्मेशन होता है, एक के बाद एक, एक के बाद एक चलता रहता है, और ये रिएक्शन वेरी फास्ट होते हैं, मॉडरेट या स्लो नहीं, वेरी फास्ट, बहुत तेज होते हैं। For homolytic cleavage bonded atom should have small difference in the electronegativity. ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्री रेडिकल फॉर्मेशन तभी होगा या फिर homolytic cleavage तभी होगा जब दो ग्रुप जिनके बॉन्ड के जो दो आइदर साइड में लगे हुए हैं उनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस या तो बहुत कम हो या तो वो सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पॉइंट के हों। फॉर एग्जांपल कार्बन कार्बन का है, या ऐसा नहीं कि कार्बन और फ्लोरीन लगा दिया, नो, वहाँ पे हमेशा heterolytic cleavage हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का है फ्लोरीन का, वो सबसे ज़्यादा है इन पूरे पीरियोडिक टेबल में, ठीक है। तो कार्बन कार्बन लेंगे या नाइट्रोजन नाइट्रोजन लेंगे, तब हमारा फ्री रेडिकल फॉर्मेशन होने के चांसेस हैं या फिर homolytic cleavage होने के चांसेस हैं, नहीं तो heterolytic cleavage होगा। This reaction occur in the gaseous phase and non polar solvent. तो दो चीज़ें हैं कहाँ कहाँ ये रिएक्शन होती है। तो पहला होगा गैसियस फेज में होता है या फिर नॉन पोलर सॉल्वेंट में होता है। चलिए अब देखते हैं heterolytic cleavage क्या होता है। This is the unequal division of the bonded electron. Homolytic में क्या था? इक्वल डिवीजन। यहाँ पे क्या है? Unequal division of the bonded electron occur between the two atoms. Okay, so this reaction, this result the formation of the charged species. यहाँ पे क्या हुआ? अनइक्वल डिवीजन हुआ, किसी को मिला किसी को नहीं मिला, तो इक्वलिटी नहीं रह गई यहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक रिएक्शन दिया हुआ है, तो दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन बी के पास जा रहे हैं क्योंकि ये ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कार्बन के साथ फ्लोरीन जोड़ रखा है, इसका हमारी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पूरे पीरियोडिक टेबल में सबसे ज़्यादा है, तो दोनों के दोनों बॉन्ड किसके पास जाएंगे? फ्लोरीन के पास। तो फ्लोरीन कैसा हो जाएगा? बी, जैसे कि एग्जांपल यहाँ पे बी माइनस हो जाएगा, कार्बोएनायन का फॉर्मेशन होता है, और ए हमारा क्या बनाएगा? कार्बोकैटायन बनाएगा, क्योंकि ये लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ पे ये कार्बोएनायन पॉजिटिव चार्ज बनाएगा। यहाँ पे ये चार्ज स्पीसीज का रिजल्ट देता है ये unequal division of the bonded electron. Okay, generally the bonded electron goes to the more electronegative atom. Electron कहाँ जाएगा? जिसके पास उसको बियर करने की कैपेसिटी होगा। जाहिर सी बात है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो उसको, उस इलेक्ट्रॉन को बियर करने की कैपेसिटी उसके पास ज़्यादा है, तो दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के पास चले जाते हैं। So like this, this is the unequal division of the bonded electron. Okay, so heterolytic cleavage gives the carbanion and carbocation is formed. Heterolytic cleavage occurs in, कहाँ कहाँ होता है? डार्क में होता है, लो टेम्परेचर पे होता है, हाई टेम्परेचर पे homolytic cleavage हो जाएगा। एब्सेंस ऑफ परऑक्साइड में होता है, प्रेजेंस ऑफ nucleophile और electrophile. Bonded atom should have the larger difference in the electronegativity. ये नोट करने वाली बात है, वहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस स्मॉल था या फिर ना हो। यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस मस्ट है, बड़ा से बड़ा होगा तो heterolytic cleavage उतनी आसानी से होगा। Reactions occur in the polar solvent, वहाँ पे नॉन पोलर था, यहाँ पे सॉल्यूशन फेज में होता है, वहाँ पे गैसियस फेज में रिएक्शन हुई थी। तो चीज़ें थोड़ी कंट्रास्ट हैं, homolytic cleavage और heterolytic cleavage में आसानी से याद किया जा सकता है और ध्यान में भी रखा जा सकता है। Okay, so next we see the here the net energy required for the heterolytic cleavage is more than the homolytic cleavage. Energy चाहिए हमको heterolytic cleavage में ज़्यादा, because the energy required to overcome the electrostatic force of attraction. वहाँ पे प्लस चार्ज है और माइनस चार्ज है, इन दोनों के बीच में जो अट्रैक्शन होता है वो अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है। इसी अट्रैक्शन को तोड़ने के लिए हमको वहाँ पे एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। Okay, so now we see the nature of reagent. We have seen the bond cleavage, type of cleavage, homolytic, heterolytic. अब हम देखेंगे नेचर ऑफ रिएजेंट्स क्या-क्या होते हैं। पहला रिएजेंट होता है nucleophile, दूसरा होता है इलेक्ट्रोफाइल। रिएजेंट का नेचर दो तरह का हो सकता है, nucleophile और इलेक्ट्रोफाइल। या तो वो इलेक्ट्रॉन रिच होगा या तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा। दो ही पॉइंट बनेंगे इसमें। पहला देखते हैं हम लोग nucleophile देखेंगे। पहले heterolytic cleavage of bond is brought about by the nucleophile और इलेक्ट्रोफाइल। मतलब क्या हुआ, इनके फॉर्मेशन में heterolytic cleavage बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और उसी की वजह से ही nucleophile या इलेक्ट्रोफाइल बनते हैं। ठीक है, चलिए अब शुरू करते हैं nucleophile. ये क्या होता है, what is the nucleophile? Nucleophile is the electron rich species. It donates the electron pairs to the electron deficient carbon atom. इसके पास इलेक्ट्रॉन है, ये अपना इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर को डोनेट कर देता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक्स माइनस है, से हैलाइड आयन है, कोई भी निगेटिव चार्ज स्पीसीज है, ये दो तरह से बिहेव कर सकता है, या तो nucleophile या तो बेस। बेस बनेगा तो यहाँ से ये हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट करेगा, कहीं से भी कर सकता है। ओके, सो ये हमेशा अल्फा पोजीशन से ही बेस, अ, हाइड्रोजन को एक्सट्रैक्ट करेगा क्योंकि उसकी एसिडिटी ज़्यादा होती है। ठीक है, अगर ये nucleophile की तरफ वर्क करेगा, nucleophile जाएगा उस सेंटर पे जहाँ पे कोई लिविंग ग्रुप लगा हुआ है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे chlorine as a leaving group लगा हुआ है, तो यहाँ पे पोलराइजेबिलिटी आ जाती है delta minus delta plus. Chlorine की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज़्यादा होती है, तो इलेक्ट्रॉन का शिफ्टिंग जो होता है वो कार्बन से नाइट्रोजन की ओर होता है। ठीक है, तो यहाँ पे nucleophile जैसे ही कार्बन पे अटैक करेगा, ये chlorine as a leaving group बाहर निकल जाएगा क्लोराइड आयन के फॉर्म में। तो कोई भी nucleophile दो तरह से बिहेव कर सकता है, either it behave like a base और like a nucleophile. Okay, so nucleophile having complete octet with negative charge और a neutral species having lone pair of electron. ये कैसा हो सकता है? ये तो निगेटिव चार्ज भी हो सकता है या न्यूट्रल स्पीसीज भी हो सकता है, जिसके लो पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल अमोनिया। अमोनिया क्या है? कोई भी चार्ज स्पीसीज नहीं है, लेकिन इसके पास जो दो इलेक्ट्रॉन है ये फ्री है और ये nucleophile की तरफ वर्क करेगा। ऑक्टेट कंप्लीट है नाइट्रोजन का, कैसे? दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हो गए, तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन यहाँ से, तो total eight electron in balance electron, तो यहाँ पे नाइट्रोजन का ऑक्टेट भी कंप्लीट है।
Okay, so next point is the nucleophile attack in the bulk of the molecule where base attack at the surface of the molecule. जैसा कि हमने reactions देखा, बेस सरफेस हाइड्रोजन को एब्स्ट्रैक्ट करता है जो कि एसिडिक होते हैं, और nucleophile उस सेंटर पे अटैक करता है जो कि उस मॉलिक्यूल के बीच में प्रेजेंट है, उसके बल्क में प्रेजेंट है। And next point is the nucleophilicity is under sterically control but basicity is not under the sterically control. मतलब जो उसका स्टेरिकली हिंडर्ड होता है वहाँ पे न्यूक्लियोफिलिसिटी अटैक करता है, उससे प्रभावित होता है, उससे इफेक्टेड होता है। तो स्टेरिकली हिंडर्ड जो होगा तो वहाँ पे nucleophile आसानी से अंदर नहीं जा पाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग रिएक्शन चलती है कि कैसा रिएक्शन है, हिंडर्ड होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, बल्कि होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, वो भी हम लोग आगे देखेंगे। For example tertiary butoxide is more basic less nucleophile, but ethoxide is more nucleophile और लेस बेसिक। टर्शरी ब्यूटॉक्साइड क्या है, ये बल्कि है, ये nucleophile की तरह वर्क कर सकता है, लेकिन ये खुद हिंडर्ड है, किसी मॉलिक्यूल के बीच में नहीं जा सकता। बड़ा ग्रुप है तो बीच में जाने के लिए इसको छोटा होना पड़ेगा, जैसे कि इथॉक्साइड। इथॉक्साइड क्या है, ये बेस कम nucleophile ज़्यादा है, जबकि टर्शरी ब्यूटॉक्साइड बेस ज़्यादा लेस nucleophile, nucleophile कम हो। For example H two O, water, ether, carboxide, carboxylic acid, carboxylate, alcohol, R three N amine, alkyl group, और यहाँ पे R N H two amine group, phosphine group, phosphorus group, ये सब के सब अमोनिया, साइनाइड, ये सब के सब क्या है हमारे nucleophile की तरह बिहेव करेंगे। चार्ज भी हैं, अनचार्ज भी हैं, न्यूट्रल भी हैं, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन कैरिंग भी हैं, तो ये सब nucleophile की तरह वर्क करते हैं। सो ऑर्डर ऑफ न्यूक्लियोफिलिसिटी क्या होता है, निगेटिव चार्ज की न्यूक्लियोफिलिसिटी सबसे ज़्यादा होता है, देन आफ्टर उस लोन पेयर इलेक्ट्रॉन की, देन आफ्टर पाई इलेक्ट्रॉन की। किसी भी reactions में आप बात करेंगे तो nucleophile में जब अटैकिंग की बात करते हैं तो जिसके पास निगेटिव चार्ज है वो ज़्यादा फ्री होता है अटैक करने के लिए, उसके बाद जो आता है वो लोन पेयर आता है, उसके बाद जो आता है वो पाई इलेक्ट्रॉन आता है। Electron donating group increases the nucleophilicity. For example R O minus is more nucleophile than the O H minus. यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन हमारा जो निगेटिव चार्ज है वो ऑक्सीजन के ऊपर है, ऑक्सीजन खुद इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, तो उस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ स्ट्रांगली अट्रैक्ट करके रखता है, बाइंड करके रखता है, तो वो फ्री नहीं हो पाता। वहीं पे अगर आर ओ एच की बात करते हैं, आर ओ माइनस की बात करते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि ये भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे के उसको उस निगेटिव चार्ज को फ्री करता है इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने के लिए। उसी तरह से R S minus is more nucleophile than the S minus, like that before whatever I had said there. So nucleophilicity explained by the polarizability. Nucleophilicity को पोलराइजेबिलिटी से एक्सप्लेन कर सकते हैं। In the group Greater the size of the anion, greater will be the polarizability and more will be the nucleophilicity in the nature. Nucleophilic nature हो जाता है। किसी ग्रुप की बात करते हैं तो एनायन का साइज जितना बड़ा होगा उसकी पोलराइजेबिलिटी उतनी बड़ी होगी, पोलराइजेबिलिटी बड़ी होगी तो उसकी न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर भी ज़्यादा होगी। फॉर एग्जाम्पल सल्फर जो कि ऑक्सीजन के ग्रुप का ही मेंबर है, उसकी पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा है तो न्यूक्लियोफिलिसिटी ज़्यादा होगा। यहाँ पे R S minus, R O minus, S H minus, O H minus, जिसमें जो ग्रुप बड़ा है उसकी पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा है, उसकी न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर ज़्यादा हुआ है। इसी तरह से ये ऑर्डर मेंटेन हुआ है। उसी तरह से हम बात करते हैं नाइट्रोजन और फास्फोरस सेम ग्रुप के हैं, फास्फोरस बड़ा है ग्रुप में, साइज बड़ी है नाइट्रोजन से, इसलिए इसकी पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा है। पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा है तो वहाँ पे उसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी भी ज़्यादा होगी। The nucleophilicity in the halide ion, तो आयोडाइड सबसे बड़ा है तो आयोडाइड का जो न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर होगा सबसे ज़्यादा होगा, उसके बाद ब्रोमीन आएगा, उसके बाद क्लोरीन आएगा, उसके बाद फ्लोरीन आता है। ठीक है, in the group basicity and nucleophilicity in is not hundred percent parallel. Group और, अ, ग्रुप में बेसिसिटी और न्यूक्लियोफिलिसिटी हंड्रेड परसेंट पैरेलल नहीं होता है कि जैसे ग्रुप में गया साइज बढ़ा हुआ न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ गई, बेसिसिटी बढ़ गया। तो ग्रुप में बेसिसिटी और उसकी पैरेलल कैरेक्टर नहीं है कि बेसिसिटी बढ़ेगा न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ेगा, इसमें थोड़ा कंट्रास्टिंग है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे बात कर लेंगे तो in group basicity defined by the electron density, nucleophilicity defined by the polarizability. Group में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जितना ज़्यादा होगा उसकी बेसिसिटी उतना ज़्यादा होगी, जबकि न्यूक्लियोफिलिसिटी डिफाइन किया जाता है कि उसकी पोलराइजेबिलिटी कितनी है। उसकी पोलराइजेबिलिटी जितना ज़्यादा होगी उसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी भी उतनी ज़्यादा होगी। For example fluorine is more basic less nucleophile, but iodide is more nucleophile less basic. Fluorine छोटा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है तो ये बेसिक ज़्यादा होगा, nucleophile कम होगा। जबकि आयोडाइड की बात करते हैं तो बड़ा है, इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, लेकिन ये बड़ा साइज़ का है, इसकी पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा होगी और उसकी न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर भी ज़्यादा होगा। ठीक है, तो ये हमारा एक तरह से ओवरव्यू nucleophile का हो गया, उसका कैरेक्टर कैसा होता है, उसको nucleophile बेस की तरह कब बिहेव करता है, कब nucleophile की तरह बिहेव करता है, और दोनों का आपस में रिलेशन क्या होता है कि बेसिसिटी कोई भी मॉलिक्यूल बेसिक कब होगा, कोई भी मॉलिक्यूल nucleophile कब होगा, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने लगभग लगभग जान ली है। एक और चीज़ बनती है यहाँ पे, मल्टीपल बॉन्ड्स में हम कैसे कंपेयर करेंगे। Alkene is more nucleophile than the alkyne. क्यों? क्योंकि यहाँ पे S character, S character define करता है उस ग्रुप में उसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितना है। For example C H two, C H two और सी एच, सी एच में हम लोग डिफाइन करते हैं एल्कीन, एल्काइन मतलब इथीन और इथाइन में। तो इथीन में क्या होता है कि एस कैरेक्टर 33.33% होता है, जबकि एस पी में जो हमारा इथाइन है उसमें एस कैरेक्टर 50% होता है। तो यहाँ पे इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, अब in general electron rich species behave as a base as well as nucleophile, but in the group basicity and nucleophilicity is not 100% parallel. ठीक है, यहाँ पे एस कैरेक्टर कम है, यहाँ पे पाई बॉन्ड ज़्यादा फ्री होगा डोनेट करने के लिए, यहाँ पे एस कैरेक्टर ज़्यादा है तो पाई बॉन्ड यहाँ पे क्या होता है उतना ज़्यादा फ्री नहीं है जितना कि वो एल्कीन में फ्री होता है। ठीक है, अब देखते हैं एम्बिडेंटेट nucleophile क्या होता है। Having two donor atom but during the course of reaction only one donor atom donates its electron pair. मतलब क्या हुआ, किसी भी ग्रुप में दो ऐसे एटम हैं जो दोनों इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, लेकिन, लेकिन क्या है, जब कोई रिएक्शन होती है तो केवल एक टाइम पे एक ही एटम इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है। फॉर एग्जांपल साइनाइड आयन, इसमें कार्बन भी इलेक्ट्रॉन दे सकता है, नाइट्रोजन भी इलेक्ट्रॉन दे सकता है, लेकिन एग्जाम में, अ, सॉरी reactions में केवल एक ही पार्टिसिपेट करेगा एट ए टाइम। अगर कार्बन करेगा तो नाइट्रोजन नहीं करेगा, नाइट्रोजन करेगा तो कार्बन नहीं करेगा। ठीक है, इसको बोलते हैं ambidentate nucleophile. Ambidentate nucleophile having at least one nitrogen atom उसमें जरूर होगा। Cyanide ion, thiocyanide ion, O C N minus, C E C N minus, O N O minus, N O two minus, N three minus, तो दे आर स्यूडो हैलोजन, इनको हम स्यूडो हैलोजन भी कहते हैं। ठीक है, एम्बिडेंटेट nucleophile स्यूडो हैलोजन हो गए। उसके बाद nucleophilicity is under the kinetic control but basicity under the thermodynamic control. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि न्यूक्लियोफिलिसिटी काइनेटिक कंट्रोल होता है, ये काइनेटिकली कंट्रोल होता है, और बेसिसिटी हमारा थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल होता है। मतलब अगर बेसिसिटी और न्यूक्लियोफिलिसिटी की बात करते हैं तो कुछ काइनेटिक स्टेबल होता है, कुछ थर्मोडायनेमिक स्टेबल होता है। जो थर्मोडायनेमिक स्टेबल होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है as compare to the kinetic control जो है जो प्रोडक्ट बनता है। ये मूव भी कर सकता है, थर्मोडायनेमिक वाला मूव नहीं करता है। Behaviour of electron rich species base at high temperature and nucleophile is at low temperature. Electron rich species base और nucleophile दोनों की तरह बिहेव कर सकता है। हाई टेम्परेचर पे ये बेस की तरह बिहेव करेगा, लो टेम्परेचर पे ये nucleophile की तरह बिहेव करेगा। अब देखते हैं सॉल्वेशन इफेक्ट, ये क्या होता है। Nature of nucleophile can be changed with the change in the nature of the solvent. For example polar protic solvent like water, alcohol, acid, ammonia, ये सब जिसमें हाइड्रोजन डायरेक्टली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़े होते हैं उसको बोलते हैं पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट, क्योंकि वो प्रोटॉन वहाँ पे आसानी से रिलीज किया जा सकता है। Second is the polar aprotic solvent. Polar तो है लेकिन प्रोटिक नहीं है। For example D M S O, D M F and D M A, dimethyl sulphoxide, dimethyl formamide, N N dimethyl formamide, N N dimethyl acetamide, ये हमारा क्या है, एक पोलर ए प्रोटिक सॉल्वेंट है। Hydrogen do not directly attach to the highly high electronegative atom. तो ये हमारे पोलर ए प्रोटिक भी हो गए। यहाँ पे ये हमारा डी एम एस ओ है, डी एम एफ है और डी एम ए है। ठीक है, In polar aprotic solvent like DMSO, DMF and DMA, which solvent only, uh, which solvate only the cation. ये हमेशा केवल कटायन को ही सॉल्वेट करते हैं, ये केवल कटायन के चारों तरफ ही प्रेजेंट होंगे बाय आयन डाइपोल इंटरेक्शन की वजह से, ठीक है। But anion remain unsolvated naked because more reactive, becomes more reactive. More reactive का वो कौन सा होता है? हमारा एनायन, क्योंकि कटायन रिमूव हो जाते हैं, उसको सॉल्वेट कर लिया जाता है डीएमएसओ के द्वारा। क्यों? क्योंकि कटायन क्या होता है? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है और ये हमारे कैसे हैं? इलेक्ट्रॉन रिच हैं, तो ये उसको सॉल्वेट कर लेते हैं। Solvation is an interaction of a solute with the solvent. यहाँ पे क्या होता है? सॉल्यूट का सॉल्वेंट के साथ इंटरेक्शन होता है, इलेक्ट्रॉन दे के लेके उस तरह से, which leads to the stabilization of the solute species in the solution. Solvation is a kinetic process and it is quantified by the its rate. Rate के द्वारा ये क्वांटिफाई किया जाता है और ये काइनेटिक प्रोसेस होता है जिसमें कि सॉल्यूट को सॉल्यूशन में स्टेबलाइज करने का एक काम किया जाता है। तो ये हमारा nucleophile हो गया, उसमें जो हमारा nucleophile का सॉल्वेशन इफेक्ट होता है वो कैसा होता है वो सब लोगों ने देख लिया। अब देखेंगे electriphile ये क्या होता है। Electrophile is the electron deficient species having the incomplete octet and may having the positive charge. Electron deficient होते हैं, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज भी हो सकता है और पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, it means it shows that it have the incomplete octet. Okay, if they are neutral they are having vacant d orbital या वैकेंट ऑर्बिटल, वैकेंट डी नहीं, वैकेंट कोई भी ऑर्बिटल हो सकता है। For example H plus ion है तो यहाँ पे एस खाली है, एन ओ टू प्लस है तो यहाँ पे नाइट्रोजन का पी खाली है, यहाँ पे भी पी खाली है, पी खाली है। तो इस तरह से हमारे जितने अगर कोई चार्ज नहीं है वहाँ पे तो न्यूट्रल है तो वहाँ पे वैकेंट ऑर्बिटल मिलेंगे, उसमें नहीं, नीचे वाले लाइन में जो भी है यहाँ पे हमारे ऑर्बिटल फ्री होंगे, वैकेंट ऑर्बिटल होंगे। पॉजिटिव चार्ज है यहाँ पे, मतलब कि ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। न्यूट्रल हमारे ये है, बी एफ थ्री हो गया, ए एल सी एल थ्री हो गया, एस ओ थ्री हो गया, बी सी एल टू हो गया, एफ ई सी एल थ्री हो गया। तो ये सब हमारे न्यूट्रल में क्या होता है, वैकेंट ऑर्बिटल प्रेजेंट होंगे। So positive charge species are more electrophile than the neutral species. C H three plus and C H two जो हमारा कार्बीन है, इनमें से अगर हम बात करते हैं तो इस सी एच थ्री की जो हमारा प्लस चार्ज में प्रेजेंट है ये ज़्यादा इलेक्ट्रोफाइल है एज अ न्यूट्रल स्पीसीज। यहाँ पे भी छः इलेक्ट्रॉन है, यहाँ भी छः इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इलेक्ट्रोफिलिसिटी की बात करते हैं तो इस पॉजिटिव चार्ज की न्यूट्रल से ज़्यादा होता है।
अब बात करते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग कैपेसिटी के। So electron donating group increases the electrophilic, sorry decreases the electrophilic character. Electrophilic character क्यों है? क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जैसे उस पर लगेगा उसकी जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी है उसको कम कर देगा। जैसे उसकी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी कम करेगा वहाँ पे उसकी इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर कम हो जाएगी। यही स्टेटमेंट बोला गया है। Smaller the cation is more electrophile than the larger cation of the same group. मतलब कि छोटा कटायन बड़े कटायन से ज़्यादा इलेक्ट्रोफाइल होता है। उसी ग्रुप की बात करते हैं तो कंपेयर करें नाइट्रोजन फास्फोरस में, अगर नाइट्रोजन फास्फोरस में कंपेयर करते हैं तो नाइट्रोजन पे जो हमारा इलेक्ट्रोफाइल बनता है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर शो करेगा as compare to the phosphorus. Okay, electrophile और लुईस एसिड, जाहिर सी बात है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो एसिड की तरह बिहेव करेंगे और ये लुईस एसिड की तरह बिहेव करते हैं क्योंकि इसके ऑक्टेट भी कंप्लीट नहीं होते हैं, ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है। For example chlorine, bromine, iodine is the neutral electrophile due to vacant d orbital. मैंने स्टेटमेंट में एक बार बोला था कि डी ऑर्बिटल भी प्रेजेंट होंगे या भी कोई भी ऑर्बिटल प्रेजेंट हो सकता है। क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की बात करेंगे तो यहाँ पे न्यूट्रल है, इलेक्ट्रोफाइल है, यहाँ पे डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है वैकेंट के तौर पे। ये हमारे कुछ reactions हैं इलेक्ट्रोफाइल nucleophile का आपस में कैसा बिहेवियर होता है। यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल चार्ज है, nucleophile चार्ज है, तो रिजल्ट हमारा न्यूट्रल हो जाता है। एक चार्ज है, एक न्यूट्रल है, दोनों चार्ज अनन्यूट्रल है तो दोनों चार्ज हो जाएंगे, क्योंकि एक देगा एक लेगा तो एक पे प्लस चार्ज एक पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। एक चार्ज है एक न्यूट्रल है तो न्यूट्रल चार्ज मेंटेन हो जाएगा, nucleophile जो अनचार्ज था वो चार्ज हो जाएगा, जो चार्ज था वो न्यूट्रल हो जाएगा। यहाँ पे nucleophile चार्ज है, इलेक्ट्रोफाइल हमारा न्यूट्रल है, तो यहाँ पे nucleophile हमारा न्यूट्रल हो जाएगा और हमारा इलेक्ट्रोफाइल चार्ज हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग जनरल ओवरव्यू देख लिया हमने general organic chemistry में। अभी और भी आगे आएंगे, बहुत कुछ है इसमें पढ़ाने के लिए, बहुत कुछ सीखने को है इसमें, हम लोग सीखेंगे आगे। वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर हिट करें। हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो आप उस क्वेरी को कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर दें, मैं रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में नए टॉपिक के साथ कुछ नया सीखने के लिए। तब तक के लिए thank you.